Namaskar Dosto, स्वागत है फिर एक बार आपका DVP Reviews पर। जैसे कि आप देख रहे हैं इस वीडियो में जो मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ इस Park Avenue Pure Collection के Trance Perfume Spray का, जो 0% gas के साथ आता है, यानी कि पूरा लिक्विड फॉर्म में आएगा, इसमें बिल्कुल भी गैस मिलाई गई नहीं है, जैसे कि फॉग के बॉडी स्प्रेज होते हैं उस तरह से। तो इसे जो मैंने 4 दिन से ज़्यादा यूज़ किया है, तो उसके बाद जाके जो है मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस इसे यूज़ करने के बाद कैसे रहा वो जो आपको इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूँ। तो चलिए इसका रिव्यू शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा इसकी build quality की, क्योंकि इस रेंज में जो बाकी सारे जो डिओड्रेंट और परफ्यूम आते हैं उनकी जो build quality होती है वो जो है एल्यूमिनियम के build quality की बॉटल में आते हैं, लेकिन इसकी जो बॉटल है ये जो है प्लास्टिक की है। तो अगर ये एल्यूमिनियम होती तो अच्छा लगता, अच्छा होता, क्योंकि जो है इस प्राइस रेंज में जो two hundred and ten rupees, two hundred and fifteen rupees, three hundred rupees की प्राइस रेंज में जो डिओड्रेंट और बॉडी स्प्रेज आते हैं, जैसे कि एक्स हो, स्पाइस हो या फिर निविया हो, इन सभी की बॉटल्स जो है एल्यूमिनियम की आती है, क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा फील होता है, प्रीमियम फील होता है, तो उस हिसाब से। लेकिन इसकी जो बॉटल है प्लास्टिक में, तो चीप प्लास्टिक नहीं कहूँगा, अच्छी build quality वाला प्लास्टिक है, टफ प्लास्टिक है, लेकिन अगर एल्यूमिनियम होता तो ज़्यादा बेहतर होता। फिर बात करते हैं इसकी इंग्रेडिएंट्स की, क्योंकि ये बॉडी स्प्रे तो आपको डेफिनेटली इंग्रेडिएंट्स देखने हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को जो है कुछ कुछ इंग्रेडिएंट्स की जो है एलर्जी होती है, इसलिए तो यहाँ पे जो इसकी सारे इंग्रेडिएंट्स है आप चाहे तो पॉज करके देख सकते हैं। ये सारे जो इसके इंग्रेडिएंट्स है। इंग्रेडिएंट्स के बाद यहाँ पे इन्होंने कॉशन दिया है, इन्फ्लेमेबल, इन्फ्लेमेबल है दिया गया है, साथ ही डायरेक्शन ऑफ यूज़ दिया गया है, वो भी आप चाहे तो पॉज करके पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये सारी कॉमन चीज़ें सारे बॉडी स्प्रे और डिओड्रेंट्स पे होती है, तो उसी हिसाब से जो इन्होंने यहाँ पे लिखी है। साथ ही इसका जो नेट कंटेंट है one thirty five M L यानी कि हंड्रेड एंड टेन ग्राम्स है, ये भी मुझे कम लगा, क्योंकि इस प्राइस पॉइंट में जो बाकी परफ्यूम और डिओड्रेंट्स आते हैं वो जो है ऑलमोस्ट हमें वन फिफ्टी एम एल से तो ज़्यादा देती है। इससे पहले जो मैं निविया का डिओड्रेंट यूज़ करता था जो वन फिफ्टी एम एल से ज़्यादा ही था, कुछ वन एटी एम एल था या फिर उससे भी ज़्यादा होगा, मुझे ठीक से याद नहीं, लेकिन वन फिफ्टी एम एल से डेफिनेटली ज़्यादा था। तो मुझे ये भी बात इनकी थोड़ी आ, कम लगी कि इन्होंने वन थर्टी फाइव एम एल दिया, तो या ऑलमोस्ट वन फिफ्टी एम एल तो दे ही सकते थे अगर इन्होंने बॉटल जो है प्लास्टिक की दी है तो। आ, साथ ही यहाँ पे जो इनका रजिस्टर्ड एड्रेस है, मैन्युफैक्चर्ड बाय है कि कहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होती है, कौन मैन्युफैक्चरिंग करता है, आ, इनका लाइसेंस नंबर है, साथ ही में for suggestions, feedback and consumer complaints contact कर सकते हैं आप इस मेल आईडी पे और इस टोल फ्री नंबर पे। कोई भी आपका सजेशन हो, कंप्लेंट हो, क्वेरी हो, आप इन पे इन्हें जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जो इसकी प्राइसिंग है टू हंड्रेड एंड टेन रुपीज़, साथ ही में जो इनकी मैन्युफैक्चरिंग पैकेट डेट है टू थाउजेंड ट्वेंटी, यूज़ बिफोर है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री। ये एक मुझे बात अच्छी लगी कि इनकी जो है शेल्फ की जो एक्सपायरी डेट है, मतलब आप इसे यूज़ बिफोर जो इनकी डेट है वो थ्री इयर्स की, ऑलमोस्ट थ्री इयर्स की है, तो एक बात मुझे इनकी अच्छी लगी। साथ ही में यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह से आपको इसे स्प्रे करना है, वो दो फोटो दी गई है, बारकोड है और यहाँ पे लिखा है मेड इन इंडिया। बॉटल के निचली तरफ कुछ नहीं है।
और जो स्प्रे है लिक्विड है अंदर, वो ट्रांसपेरेंट है, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने लिखा है Trance Perfume Spray. ट्रांस मतलब एक तरह से ट्रांसपेरेंट ही है, कोई कलर नहीं है परफ्यूम का, आप देख सकते हैं। तो इस तरह का जो परफ्यूम आपको इसके अंदर मिल जाएगा। मैंने इतनी इतनी बॉटल जो है इसकी यूज़ की है, इतनी इतनी यहाँ तक आप देख सकते हैं कि बॉटल मैंने यूज़ की गई है। अभी मैं सबसे इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा कि इसकी fragrance, इसका fragrance जो है मुझे बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा इसलिए लगा, एक बात तो माइल्ड है और एक निविया का सिग्नेचर fragrance जो आपको पता होगा, अगर आप निविया निविया का डिओड्रेंट या फिर कुछ स्प्रे वगैरह यूज़ करते होंगे तो उसी तरह का जो ये ट्रांस ट्रांस का जो इनका प्योर कलेक्शन का ट्रांस का जो परफ्यूम स्प्रे आता है उसका fragrance है। और उससे अच्छी बात यह है कि ये लॉन्ग लास्टिंग है। अगर आप इसे निविया से कंपेयर कीजिए, एक्स से कंपेयर कीजिए, मैंने निविया और एक्स इससे पहले यूज़ किए तो उनसे ये ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है, मैं कहूँगा डेफिनेटली लॉन्ग लास्टिंग है, क्योंकि ये मुझे पूरे दिन चला। मैंने इन्हें कपड़ों पे यूज़ करके देखा, बॉडी पे यूज़ करके देखा, बस मैं दो स्प्रे ही करता था, उससे ज़्यादा नहीं करता था, लेकिन ये पूरे दिन मतलब रात को भी ये जो है इसकी fragrance जो है मुझे आती थी। तो ये इसका मुझे प्लस पॉइंट लगता है कि ये लॉन्ग लास्टिंग है। और ये मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट के साथ कहूँगा, क्योंकि इससे पहले जो मैंने निविया और एक्स के परफ्यूम और डिओड्रेंट यूज़ किए और मुझे उनकी एक ही बात खटकती थी कि वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं थे, तो इसका जो वही मुझे प्लस पॉइंट लगा सबसे। बाकी अगर आप किस इसकी लॉन्ग लास्टिंगनेस देखें तो आप इसकी build quality भूल जाओगे, आप इसका net कंटेंट इन्होंने कम दिया वो भूल जाओगे, आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि अगर दो स्प्रे में ही आपको पूरा दिन अगर चल रहा है तो आपको ये बॉटल जो है आराम से एक महीने से ज़्यादा चल जाएगी। तो इसका यही मुझे प्लस पॉइंट लगा कि ये लॉन्ग लास्टिंग है। तो इस तरह से जो है इसका ये स्प्रे है, इसे आपको एक बार स्प्रे करके दिखाता हूँ मैं, इस तरह से जो है, और ऑलमोस्ट सारा लिक्विड ही है, आप देख सकते हैं, और बहुत अच्छी स्मेल है, बहुत अच्छी है, और सबसे इम्पोर्टेंट जो है लॉन्ग लास्टिंग है। तो इसलिए मुझे ये अभी परफ्यूम जो है इनका बॉडी स्प्रे अंडर 200 रुपीज़ जो है, अंडर 250, अंडर 200 मुझे सबसे बेस्ट लगता है, क्योंकि ये जो है लॉन्ग लास्टिंग है। क्योंकि इस रेंज में जो परफ्यूम आते हैं, आप 300 भी ले लीजिए, 300, 350, 400, उसमें भी जो बहुत सारे डिओड्रेंट्स और परफ्यूम्स है वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, कुछ घंटों में ही जो है उनकी fragrance उड़ जाएगी या फिर उनकी fragrance आएगी ही नहीं। लेकिन ये जो है मैं डेफिनेटली आपको कहूँगा आप इसे ट्राई करके देखिए कि Park Avenue का प्योर कलेक्शन में से आप कोई भी जो है दूसरे fragrance भी खरीद सकते हैं या फिर ये ट्रांस खरीद के देख सकते हैं कि ये लॉन्ग लास्टिंग है कि नहीं, आपको पता चल जाएगा। तो यही था मेरे इस Park Avenue के प्योर कलेक्शन के ट्रांस इस परफ्यूम स्प्रे का रिव्यू। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। अगर कोई परफ्यूम या डिओड्रेंट देख रहा है under two hundred rupees, under three hundred rupees, उसके साथ ये जो है वीडियो शेयर कीजिए। और सबसे ज़रूरी जो है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे आपको नीचे सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा रेड कलर का, यहाँ पे ऐसा होगा नीचे, उसे प्रेस कीजिए ताकि जो मेरे ऐसे ही प्रोडक्ट रिलेटेड वीडियोस है वो आप तक पहुँच सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।